हेलो व्यूवर्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे रेस्टोरंट स्टाइल क्रिस्पी प्रोंस फ्राई यानि की जिंगा फ्राई की रेसिपी आपने हमारी चिकन और मटन रेसिपी को बहुत पसंद किया और प्रोंस फ्राई बनाने के लिए हमने लिए हैं 500 ग्राम प्रोंस यानि की जिंगे इनको हमने अच्छे से साफ कर लिया है देखिए जिंगों को साफ करते वक्त एक बात का ध्यान रखेगा कि यहां पर एक ब्लेक वेन आती है इसे आप जरूर से निकाल लीजिएगा अब हम इसका मेरी नेशन तयार कर लेते हैं मेरी नेशन के लिए हमने कुछ सुखे मसाले लिए है सुखे मसालों में हमने लिए हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर हाफ टीस्पून गरम मसाला एक टीस्पून धन्या पाउडर एक टीस्पून नमक एक टीस्पून कस्मिरी लालमिश पाउडर एक टीस्पून लालमिश पाउडर एक टीस्पून चाट मसाला और एक टीस्पून जीरा पाउडर देखिए नमक आप अपने स्वात के नुसर भी इसमें एट कर सकते हैं और कस्मीरी लालमिश पाउडर यहाँ पर बिल्कुल ओप्सनल है आप इसकी जगह एक टीस्पून रेट फूड कलर भी एट कर सकते हैं अब हम इसमें तीन टेबल स्पून बेसन और तीन टेबल स्पून कॉन फ्लोर एट कर देंगे देखिए कॉन फ्लोर की जगह आप जिंगो को क्रिस्पी बनाने के लिए तीन टेबल स्पून राइस फ्लोर यानि की चावल के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें हम एट कर देंगे चार बारिक कटी हुई छोटी हरीमिज और एट करेंगे तीन टीस्पून अद्रक और लेसुन का पेश्ट जिंगो को चटपटा बनाने के लिए हम इसमें एट करेंगे दो टेबल स्पून नीम्बू का रस थोड़ा सा पानी एट कर देंगे और मरीनेशन के सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए यहाँ पर मरीनेशन का मसाला हमने तयार कर लिया है हमने तकरीबन चार टेबल स्पून पानी का इस्तेमाल किया है अब हम इसमें एट कर देंगे जींगे मरीनेशन के साथ जिंगो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे ढख कर आदे घंटे के लिए मरीनेट करेंगे जींगो को डीप फ्राइ करने के लिए हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया है अब हम एक एक करके इसमें जींगे एट करेंगे और लो फ्लैम पर एक तरफ से हम इनको दो मिनिट तक अच्छे से फ्राइ करेंगे देखिए दो मिनिट के पहले हम इनको टच नहीं करेंगे अगर दो मिनिट के पहले हमने इनको टच कर लिया तो इनकी जो कोटिंग है वो उतर जाएगी और तेल में तीरने लगेगी तो इनकी साइट्स को चेंज करने में जल्दबाजी मत कीजीगा एक तरफ से दो मिनिट टक हमने लो फ्लेम पर इनको फ्राई कर लिया फिर हम इनकी साइट्स को चेंज कर देंगे जब हम इनको तेल में से निकालेंगे तो निकालने से पहले हम 30 सेकंड के लिए गेस की फ्लेम को हाई कर देंगे इसा करने से इसकी क्रिस्पिनेस और बढ़ जाएगी तो निकालने से पहले 30 सेकंड टक हमने गेस की फ्लेम को हाई कर दिया और तक्रीबन 4 मिनिट टक फ्राई करने के बाद हम इनको तेल में से निकाल लेंगे सेम प्रोसीजर को फोलो करते हुए बाकी के बचे हुए जिंगो को हम लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करनेंगे और तेल में से निकालते वक्त 30 सेकंड टक गेस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हां हम इनको 4 मिनिट से ज्यादा फ्राई नहीं करेंगे ज्यादा फ्राइ करने से या ज्यादा पकाने से ये हाड हो जाते हैं तो खाने के लिए तैयार है रेस्टोरंट स्टाइल क्रिस्पी प्रॉंस फ्राइ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो में आपसे हमबल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें फिर मिलेंगे जाइका इंजया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई